हेलो एवरीवन तो आप सबका स्वागत है आपके खुद के सिंपल पेपर यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए आज मैं आपके संग जो न्यूज़ डिस्कस कर रही हूँ या जो पॉलिसी डिस्कस कर रही हूँ, वो डिस्कस करने पे मुझे बहुत खुशी हो रही है और ये जो पॉलिसी है काफ़ी दिन से न्यूज़ पे चल रहा है। तो इस पॉलिसी का नाम मैं बताते हैं, मैं बहुत खुशी हूँ इस पॉलिसी का नाम है National Education Policy, जिसको आप बोल सकते हो राष्ट्रीय शिक्षा नीति। तो National Education Policy जो है जिसपे सरकार ने बहुत बड़ा डिसीजन लिया है और आफ्टर 34 इयर्स बाद ये जो पॉलिसी आई है इस पे बहुत बड़ा चेंजेस देखा गया है एजुकेशन के रिलेटेड। तो ये मैं आपके संग डिस्कस कर रही हूँ। खुशी तो मुझे हो रही है, पर साथ ही साथ थोड़ा जेलस भी फील हो रहा है कि काश ये सब सुविधा हमें मिली होती अपने एजुकेशन सिस्टम पे। कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त है। तो एक एक करके मैं आपको इसमें पूरे पॉइंट्स को डिस्कस करूंगी कि बोर्ड्स एग्जाम में, स्कूल लेवल पे, कॉलेज पे, पोस्ट ग्रेजुएट्स पे या क्या क्या फैसिलिटी सरकार प्रोवाइड करने वाली है National Education Policy के द्वारा। तो देखिए, जो National Education Policy है कल तक वो टेन प्लस टू में था, लेकिन आज वो five plus three plus three plus four में है। बात वही है, लेकिन उसके थो, थोड़े से स्ट्रक्चर्स को चेंज कर दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे five plus three plus plus three plus four क्या है? पहला है फाउंडेशन स्टेज, जिसमें आंगनवाड़ी को जोड़ गया। अब आंगनवाड़ी क्या है, देखिए प्राइवेट स्कूल में आप क्लास वन के पहले के जी वन, के जी टू ये सारा पढ़ते हो। गवर्नमेंट स्कूल में ये सब नहीं होते, लेकिन अब गवर्नमेंट स्कूल में भी ये लागू किया जाएगा। तो सरकार ने कहा है कि क्लास वन के पहले प्री प्राइमरी स्कूल वहां पे सारी चीज पढ़ाई जाएंगे। नेक्स्ट आपका आता है प्रिपरेटरी स्टेज, जिसमें आप क्लास थ्री टू फाइव पढ़ते हो। नेक्स्ट है मिडिल स्टेज, जो क्लास सिक्स टू एट है, and the last one is secondary stage, जो क्लास नाइन टू ट्वेल्व है। और सबसे अच्छा चीज है कि कल तक जब हमें अपने स्ट्रीम्स को सिलेक्ट करना था तो आफ्टर टेंथ के बाद आप करते थे, लेकिन आज आप क्लास नाइन से ही, आफ्टर क्लास नाइन या विद इन क्लास नाइन जब क्लास नाइन में जाते हो तो आप सिलेक्ट कर सकते हो, चॉइस कर सकते हो अपने सब्जेक्ट को। तो सच मानिए ये जो एजुकेशन पॉलिसी है बहुत बड़ा चेंजेस आने वाली है शिक्षा के क्षेत्र में। और मैं आपको ये वीडियो में और आगे बढ़ने के पहले एक आप बोल देती हूँ कि जो भी ये आप सुन रहे हो तो ये जरूरी नहीं कि आपको इसके लिए स्टूडेंट होना चाहिए। चाहे आप स्टूडेंट हो, टीचर हो, कोई भी फील्ड के हो, ये एक पॉलिसी है, एक नीति है जो हर एक इंसान को पता होना चाहिए, क्योंकि we are the citizen of India, हम नागरिक है भारत के, और हमें पता होना चाहिए कि सरकार क्या क्या नीति या पॉलिसी हमारी ला रही है, उससे हम किस तरह से फायदा उठा पाते हैं। हम हमेशा कहते हैं कि सरकार ये कुछ नहीं करती या वो कुछ नहीं करती, पर सरकार जब कुछ लाती है तो उसे प्लीज समझिए कि आपको उससे बेनिफिट क्या है। जब आप इसको समझते हो और उसको पढ़ोगे तभी तो आप उससे बेनिफिट उठा पाओगे। तो इसलिए मैं आपको इस डिटेल में बताऊंगी और बहुत ही ईजी लैंग्वेज बताऊंगी जिससे आपको पता चल जाएगा कि क्या क्या चेंजेस सरकार ला रही है।
तो देखिए, मैं पहले चीज तो ये बताऊंगी कि कल तक क्या था कि सिक्स से लेकर फोर्टीन इयर्स तक जो बच्चे थे उनका राइट था एजुकेशन का। आर्टिकल 21 जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का है, संविधान का है, वहां पे ये राइट है, फंडामेंटल राइट्स है हर एक बच्चे का कि सिक्स से लेकर फोर्टीन इयर्स तक उनको एजुकेशन मिलेगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। अब आज जो है यहाँ पे सरकार ने जो एज है जो इसको एक्सटेंड कर दिया है थ्री से लेकर एटीन इयर्स तक कर दिया है। एक और चीज, ठीक है, तो यहाँ पे चेंजेस क्या आया कि सिक्स टू फोर्टीन इयर्स जो था वो थ्री से एटीन इयर्स हो गया है। अब ये देखिए जो सिक्स से फोर्टीन इयर्स है वो अमेंड हो चुका है क्योंकि उसके आगे आर्टिकल लगा है तो वो आपके संविधान में है, कॉन्स्टिट्यूशंस में है, लेकिन ये चीज अभी अमेंड नहीं हुआ है, ये ऑन पेज है, ठीक है। तो हो सकता है सरकार आगे अमेंड कर दे ये एजेस जो है थ्री टू एटीन इयर्स, लेकिन अभी अमेंड नहीं हुआ है, याद रखिएगा, ठीक है। अमेंड जब कोई भी चीज किया जाता है तो वो अनुच्छेद आर्टिकल 360 के द्वारा किया जाता है। साथ ही हम साथ ही हमारा एक फंडामेंटल ड्यूटी है कि जब फंडामेंटल ड्यूटी बना था तो उस टाइम पे हमें टेन ड्यूटीज दिए गए थे, लेकिन जो इलेवन ड्यूटीज था उसको ऐड किया गया था, उसको अमेंड किया था और इलेवन ड्यूटीज में बोला गया था कि ये मतलब ड्यूटीज होती है पेरेंट्स की, गार्जियन की। ठीक है, पेरेंट्स मतलब या गार्जियन मतलब सिर्फ ये नहीं कि माँ बाप, गार्जियन मतलब मैं, आप, कोई भी हो सकता है। हम सबकी एक ड्यूटी होती है कि बच्चों को शिक्षा प्रदान करें और शिक्षा एक ऐसी चीज होती है जो देना चाहिए, क्योंकि अगर इंडिया पढ़ेगा तो ही इंडिया आगे बढ़ेगा। अगर हम चाहते हैं कि हमारा भारत डेवलप्ड हो, आगे बढ़े, तो हम सबको एक दूसरे का साथ देना पड़ेगा और शिक्षित करना पड़ेगा, क्योंकि जब अब कोई एडुकेटेड होता है तो इसके पास एक थिंकिंग पावर आएगी, वो सोच सकेगा। तो शिक्षा बहुत जरूरी है, जो आज तक शायद ये भारत का दुर्भाग्य था कि भारत ने उस पर कभी फोकस नहीं किया, लेकिन आज सरकार जब इस पे फोकस कर रही है तो ये जानना हमारे लिए जरूरी है कि सरकार ने इसमें क्या-क्या चेंजेस लाए हैं, या ऐसा क्या चेंजेस है जो अब बहुत बड़ा चेंजेस लाने वाला है हमारे एजुकेशन पॉलिसी में या शिक्षा के क्षेत्र में, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक चैलेंजेस भी है सरकार के लिए, सरकार आंगनवाड़ी ला रही है तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस भी ऐसे आते हैं कि आंगनवाड़ीज में बहुत सारे जो ट्रेन करेंगे तो बहुत सारे लोग पढ़े लिखे नहीं होते या प्रॉपर ट्रेनिंग उनके पास नहीं होती। तो सरकार ने कहा है कि जो लोग भी क्लास ट्वेल्व या उससे अबव पढ़े लिखे हैं उनको छह मंथ का एक कोर्स दिया जाएगा, करवाया जाएगा और छह मंथ का सर्टिफिकेट प्रोग्राम दिया जाएगा। और जो लोग टेन से कम या बिलो हैं थोड़े पढ़े लिखे तो उनको वन ईयर का डिप्लोमा सर्टिफिकेट कराया जाएगा, उनको ट्रेन किया जाएगा वेल ट्रेन, ताकि वो प्री प्राइमरी स्कूल जो आंगनबाड़ी में बच्चे हैं उनको अच्छे से शिक्षित कर पाए, उनको अच्छे से पढ़ा पाए। तो सरकार यहाँ सिर्फ स्टूडेंट नहीं, as well as a teachers के बारे में, गुरु के बारे में भी सोच रही है। तो चलिए और भी हम लोग आगे आगे देखते हैं कि और क्या-क्या पॉइंट्स है, तो सारे पॉइंट्स मैं आपके संग डिस्कस करूंगी। अब ये क्वेश्चन आता है कि असेसमेंट जो सरकार है ये कब तक लागू होगा। तो देखिए लागू होने वाला है 2022 टू 2023 में। फॉर एग्जांपल अगर कोई बच्चा अभी क्लास एट में है तो जब वो टेन का बोर्ड देगा तो उसके टाइम पे ये असेसमेंट आ जाएंगे, या हो सकता है उससे पहले भी सरकार कर दे, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पे याद रखिएगा national curriculum framework school education को एनसीईआरटी ने मतलब कि एक तरह से एडप्ट कर लिया और स्टार्ट किया। अब इसमें क्या है, मैं एक वहां पे यहाँ पे पॉइंट ऐड करना चाहती हूँ, gross enrolment ratio. Gross enrolment ratio जो है जिसपे सरकार बहुत ज्यादा फोकस करेगी और 2035 तक, ईयर 2035 तक सरकार चाहती है कि ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो अच्छा हो जाए। तो अब क्वेश्चन आता है कि मैम ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो क्या है। फॉर एग्जाम्पल समझ लीजिए कि जब कोई भी बच्चे जब तीन साल के होंगे तो थ्री इयर्स के जब कोई बच्चा होगा तो वो सब क्या है, वो एडमिशन लेने के लिए उनकी एक एज हो गई है, उनको आप स्कूल में डाल सकते हो। तो मान लो कोई एक डिस्ट्रिक्ट या कोई एक प्लेस है जहां पे हजार बच्चे हैं, हजार में से सिर्फ नौ सौ बच्चे हैं जिन्होंने एडमिशन लिया, तो हम कह सकते हैं कि नाइन्टी परसेंट बच्चे जो है वो प्री एजुकेशन में एडमिशन लेते हैं। चलो प्री प्राइमरी जो स्कूल होती है, जो प्री एजुकेशन होती है, उसका जो एडमिशंस होता है, जो बच्चे आते हैं, बहुत अच्छा रेशियो होता है, नाइन्टी परसेंट कम नहीं है, ऑब्वियसली हंड्रेड परसेंट भी देखा गया बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में, तो ठीक है। लेकिन अगर सेकेंडरी स्कूल में आप जाओ क्लास इलेवन टू ट्वेल्व में, तो वहां पे करंट सिचुएशन 56.5 परसेंट है। अब खुद सोचो कि प्राइमरी में हंड्रेड परसेंट है, मतलब हजार के हजार बच्चों ने एडमिशन लिए, लेकिन जैसे जैसे वो अपनी एजुकेशन के में आगे बढ़ते हैं तो धीरे धीरे उनकी पढ़ाई छुटती जाती है या किसी कारण से वो छोड़ देते हैं। तो जो आपका यहाँ पे सेकेंडरी स्कूल है उसमें 56.5 परसेंट लिया गया है। अगर हम ये हायर एजुकेशन में जाए तो करंट सिचुएशन 26.3 परसेंट है, जो कि बहुत कम है। मतलब जो हजार बच्चे थे वो हायर एजुकेशन में 260 लोग ही एडमिशन लेते हैं, तो हजार से 260 बाकी बच्चे कहाँ गए? हायर एजुकेशन में बच्चे पहुंच नहीं पाते, ज्यादातर बच्चे शिक्षा नहीं ले पाते हैं। तो ये क्यों हो रहा है? तो सरकार ने बोला है कि ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो को इंक्रीज, इंक्रीज करेगी 2035 तक, और सरकार का ये टारगेट है कि सेकेंडरी स्कूल में 100 परसेंट को इंक्रीज करे और जो आपका हायर एजुकेशन है उसमें 50 परसेंट इंक्रीज करे। ठीक है, नेक्स्ट अब बहुत बड़ा क्वेश्चन है जो सरकार ने चेंजेस लाया एजुकेशन, क्योंकि लोकल लैंग्वेज आप बोल सकते हो, लैंग्वेज रिलेटेड बहुत सारे बच्चे होते हैं जो ऐसा फेस करते हैं लैंग्वेज रिलेटेड प्रॉब्लम कि उनको फेस करते हैं। बहुत सारे बच्चों को इंग्लिश नहीं आता है, या आप बोल सकते हो कि वो अपने, अ, हम अपने मातृभाषा बोल सकते हो या अपने लोकल लैंग्वेज में ज्यादा कंफर्टेबल रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल हिंदी, हिंदी में हम लोग कंफर्टेबल, कंफर्टेबल रहते हैं, जो बंगालीज है वो बंगाली में कंफर्टेबल रहते हैं, जो तेलुगु, कन्नड़, जो अपने अपने लोकल लैंग्वेज होते हैं उसमें हम ज्यादा कंफर्टेबल रहते हैं और ज्यादा कुछ अच्छे से सीख पाते हैं, पूछ पाते हैं। लेकिन इंग्लिश, अ, से ऐसे नहीं बोल रही हूँ मैं, इंग्लिश ही नहीं, बहुत सारे लैंग्वेज जिसमें अगर आप कंफर्टेबल नहीं होते हो तो आप उस चीज समझ नहीं पाते हो। जब तक आप कुछ समझोगे नहीं तो आप उसको पढ़ोगे कैसे। तो सरकार ने बहुत अच्छा डिसीजन लिया है कि लोकल लैंग्वेज को ही किया जाए और मिनिमम मतलब कि एटलीस्ट क्लास फाइव तक, ग्रेड फाइव तक आपको लोकल लैंग्वेज में ही पढ़ाया जाएगा। उसके आगे ग्रेड एट तक या उसके आगे भी अगर सरकार ने कहा अगर प्रेफरेबल हो, पॉसिबिलिटी हो, तो राज्य सरकार अपने लोकल लैंग्वेज में बच्चों को पढ़ाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए यहाँ पे जब सरकार ने National Education Policy लाई थी तो सरकार ने वहां पे, यहाँ पे वेर एवर लिखा था। वेर एवर मतलब क्या होता है? वेर एवर पॉसिबल।
मतलब सरकार ने कोई कंपल्सरी नहीं किया है, सिर्फ क्लास फाइव तक कंपल्सरी है कि आपको लोकल लैंग्वेज में पढ़ाना है, उसके बाद सरकार ने कोई कंपल्सरी नहीं बोला है। सरकार ने छोड़ दिया है राज्य सरकार के ऊपर। क्यों? क्योंकि एजुकेशन जो है वो आपके आता है कॉन्करेंट लिस्ट में। तीन तरह के लिस्ट होते हैं, state list, central list, concurrent list. अब जो कॉन्करेंट लिस्ट होता है उसमें आपके स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों का डिसीजन होता है। तो एजुकेशन पे सेंट्रल गवर्नमेंट या केंद्र सरकार फोर्स नहीं कर सकती है, मैंडेटरी नहीं कर सकती है, वो सिर्फ बोल सकती है। अब ये राज्य पे है कि वो कितना कितना लेके आते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा क्लास फाइव तक तो आपको मिलेगा ही एकदम आपके लोकल लैंग्वेज में, ठीक है। और ये सरकार चाहती है कि इसको डिजिटली हो, स्मार्टफोन द्वारा ऑनलाइन बच्चे पढ़े, क्योंकि देखिए कोरोना के कारण कहीं ना कहीं अभी हम लोग सब ऑनलाइन काफी डिपेंड हो चुके हैं और ऑनलाइन, क्योंकि देखिए शिक्षा नहीं रुकना चाहिए। कोरोना है उसे हमें लड़ना है, लेकिन उससे हमें बैठ तो नहीं जाना है सब चीज छोड़ के। तो ऑनलाइन एजुकेशन को सरकार प्रमोट कर रही है और सरकार चाहती है, क्योंकि आप देखो जितना टेक्नोलॉजी से हम जुड़ेंगे उतना हम सीख पाएंगे, क्योंकि भारत को हमेशा देखा गया है कि हम टेक्नोलॉजी के मामले में बहुत पीछे हो जाते हैं बाकी डेवलप्ड कंट्री से। तो अब हमें पीछे नहीं रहना है, सरकार चाहती है कि बच्चे सीखें, ठीक है। अब देखिए, अब मैं आती हूँ तो स्कूल रिफॉर्म का था। अगर मैं बोर्ड का बात करूं तो क्लास टेन और ट्वेल्व का जो हम बोर्ड देते थे वो वेल कंटिन्यू वैसे ही होगा, लेकिन इसमें भी एक चेंजेस है। सरकार ने कहा है कि बोर्ड जो होगा वो साल में दो बार कराया जाएगा और उसका अच्छा मार्क्स जो होता है एवरेज निकाल के आपको दिया जाएगा। पहले क्या था कि क्लास टेन में एक बार बोर्ड होता था, क्लास ट्वेल्व में एक बार होता था। अब एक बार बोर्ड होने से क्या होता था, बच्चों पे थोड़ा प्रेशर भी एक तरह की भैया अगर मार्क्स कम आ गया तो हम क्या करें, सेकंड चांस हमें नहीं मिल सकता। लेकिन अब बच्चों को सेकंड चांस मिलेगा। और दूसरा चीज, एक बार एग्जाम होने से क्या होता है कि हम बहुत लेजी से पढ़ते हैं कि चलो देंगे ना बोर्ड का एग्जाम साल में, बट अब आपको हर सिक्स मंथ पे होगा एग्जाम, सेमेस्टर वाइज आप बोल सकते हो। तो आप क्या रहेंगे कि बच्चे हमेशा फोकस करेंगे और हमेशा अच्छे से पढ़ेंगे। साथ ही साथ इसमें एक और चीज है कि स्टूडेंट यहाँ पे सब्जेक्ट भी चूज कर पाएंगे। जैसे मैंने कहा कि किसी तरह का सेपरेशन नहीं होगा, ऐसा नहीं है। पहले के टाइम पे क्या था, जब अपने थे तो आपका साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स स्ट्रीम, ये तीन स्ट्रीम चलते थे। अगर आप साइंस चूज कर लेते हो तो आप आर्ट्स और कॉमर्स में नहीं क्लास कर सकते, अगर आप कॉमर्स कर लेते हो तो आर्ट्स और साइंस में नहीं कर सकते, वाइस वर्सा ऐसे आर्ट्स के संग भी था। लेकिन अब सरकार ने बोला है कि ऐसा नहीं है, अगर आप कोई भी स्ट्रीम चूज कर सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आप साइंस चूज करते हो तो अगर आपको पॉल साइंस में, पॉलिटी में अगर इंटरेस्ट है तो भी आप पढ़ सकते हो, उसका क्लास ले सकते हो। किसी भी तरह का separation, divide and rule policy नहीं किया जाएगा। जो शिक्षा में डिवाइड एंड रूल पॉलिसी चलता आ रहा था वो अब नहीं है। किसी भी तरह का डिवाइड एंड रूल पॉलिसी नहीं किया जाएगा, आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ सकते हो, ठीक है। और साथ साथ ये भी एक बेनिफिट है, फॉर एग्जाम्पल मान लो किसी बच्चे का कैरियर डांस में या पेंटिंग में या उसको फोटोग्राफिक में, अब ये सब चीज में शायद गणित, मैथ का मैं एग्जांपल दे रही हूँ, सिर्फ मैथ का कोई इतना योगदान तो है नहीं कि आपको फोटोग्राफी में मैथ ज़्यादा आना चाहिए या पेंटिंग में आपको मैथ आना चाहिए, और किसी बच्चे का मैथ बहुत वीक है तो वो बोर्ड एग्जाम जब देता है तो वहां पे उसको प्रेफरेंस दिया जाएगा कि मैथ का या तो आप एडवांस पेपर दो या मीडियम लेवल पेपर दो। तो अब मैथ को यहाँ पे मीडियम लेवल पेपर चुन सकते हो, जिससे आपका स्कोर जो होता है वो बोर्ड में खराब नहीं होगा, अच्छे स्कोर से आप पास कर पाओगे, जो आज के एजुकेशन में तो नहीं था। तो आने वाला जो शिक्षा है ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छी पॉलिसी और बहुत ज्यादा बेनिफिट देने वाला है। अभी ऑन पेज है, कुछ चीज इंप्लीमेंट हो रहे हैं और कुछ होंगे भी, तो जब ये पूरी तरह से इंप्लीमेंट हो जाएगा तो ये मानिए एक तरह से गॉड ब्लेसिंग है कि हाँ अब जो एजुकेशन क्षेत्र है वो बहुत आगे बढ़ेगा। और मैं चाहती हूँ इसका सारा फायदा, सब फायदा उठाए, जितने भी स्टूडेंट हैं, जितने भी छात्र हैं, सारे लोग इसका फायदा उठाए। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा कि एक और चीज है कि जो रिपोर्ट तैयार होता है, रिजल्ट, ऑब्वियसली रिजल्ट से हम सब डरते हैं क्योंकि रिजल्ट हमारा पोल खोल देता है। तो रिजल्ट जो रेडी होगा वो 360 डिग्री में होगा। 360 डिग्री का मतलब क्या होता है कि रिजल्ट को यहाँ पे सिर्फ कल तक क्या था कि टीचर्स मार्क करते थे, लेकिन अब रिजल्ट में सिर्फ टीचर्स ही आपको नहीं देंगे, टीचर्स के साथ साथ आप खुद आप खुद अपने को एनालिसिस करके मार्क्स दोगे, आपके जो कलीग्स होंगे, जो फ्रेंड्स होंगे वो आपको मार्क्स देंगे, टीचर्स देंगे, तो पूरा असेसमेंट करके दिया जाएगा और हर कोई आपके रिपोर्टिंग मार्क्स में 360 डिग्री में इसको असेस किया जाएगा। और रिजल्ट को जो असेस किया जाएगा वो सिर्फ आपके रटने के प्रोसेस पे नहीं होगा, लर्निंग प्रोसेस पे, क्रिटिकल थिंकिंग पे कि जो आपने सीखा उसको आप किस तरह से इंप्लीमेंट करोगे प्रैक्टिकल वर्ल्ड में। आज तक जो हम पढ़ते आ रहे थे और जो प्रैक्टिकली हम कर रहे थे वो बहुत डिफरेंस होता था। बहुत से स्टूडेंट का भी ये कहना था कि मैम हम जो पढ़ते हैं और जो प्रैक्टिकली करते हैं उसमें तो वास्ट डिफरेंस होता है, बट अब ऐसा नहीं होगा। आप वही पढ़ोगे जो प्रैक्टिकली आप उसको इंप्लीमेंट कर सको, सोच सको, क्योंकि सीखना, एडुकेशन का मतलब होता है लर्न करना। लर्न मतलब ये नहीं कि रट्टाबाजी, लर्निंग का मतलब होता है थिंकिंग, क्रिटिकल। हमें सोचना चाहिए कि इस चीज को अगर हम पढ़ रहे हैं तो इस चीज को किस तरह से हम अपने प्रैक्टिकल लाइफ में किस तरह से योगदान कर सकते हैं किसी भी चीज में। तो ये सब चीज को एनालिसिस किया जाएगा, बच्चे की जो सोचने की पावर है उसको क्षमता बढ़ाया जाएगा कि सोचे, केस स्टडी कराई जाएगी, आपको ज्यादा से ज्यादा मौका मिलेगा कि आप अपने, आपके अंदर जो टैलेंट है उसको निकाला जाए। टैलेंट सिर्फ स्टडी में नहीं, बाकी चीजों में भी टैलेंट आपकी देखी जाएगी। तो यहाँ पे जो आपके स्किल्स है वो मैंने सारे आपके डिस्कस किए, जो भी प्रॉब्लम्स जो सरकार ले रही है, ठीक है। लैंग्वेज में भी मैंने बता दिया कि सरकार चाहती है कि लोकल लैंग्वेज में पढ़ाया जाए। अब देखिए एक और चीज मैं बताती हूँ, साइंटिफिक रिसर्च भी किया गया है कि जो एजेस होते हैं बच्चों के दो साल से लेके आठ साल तक का जो बच्चों का ब्रेन होता है बहुत ही आ, मतलब एक कह सकते हो एक्सपर्टाइज हो सकता है या बहुत ज्यादा उस समय वो कैचिंग पावर देता है। तो अगर आप बच्चे को उस एज में, मतलब जैसे प्री प्री प्राइमरी स्कूल आप बोल सकते हो, उस एज में अगर उनको बहुत सारे लैंग्वेज सिखाते हो तो वो ज्यादा से ज्यादा कैप्चर करेंगे। वो उनका सीखने का एज होता है, वो बाकी एजेस के द्वारा उस समय वो ज्यादा सीखते हैं, ज्यादा कैप्चर करते हैं। तो इस एज में अगर बच्चों को स्टार्टिंग से ही वैसा हम पढ़ाएंगे तो उनका जो बेस होगा ना, जो फाउंडेशन लेवल होगा वो बहुत स्ट्रांग कर देंगे हम। और क्योंकि अगर बेस स्ट्रांग नहीं होगा तो आगे जाके बच्चों को प्रॉब्लम होता है, जो आज के टाइम पे बहुत सारे बच्चे फेस करते ही हैं।
ठीक है, नेक्स्ट आता है तीन language problem. Three language problem क्या है? पहले बोला गया था थ्री लैंग्वेज प्रॉब्लम का मतलब है कि हर एक राज्य तीन तरह का लैंग्वेज लागू कर सकती है, दो लैंग्वेज उसमें से भारत के होने चाहिए, बाकी एक लैंग्वेज आप आउटसाइड बाहर किसी भी कंट्री का भी ला सकते हो। फॉर एग्जाम्पल तमिलनाडु, तमिलनाडु ने तमिल लैंग्वेज लाए, उसके बाद वो दूसरा इंग्लिश लैंग्वेज लाया। अगर वो तीसरा फ्रेंच लैंग्वेज लाना चाहता है तो नहीं हो सकता, क्योंकि इंग्लिश भी बाहर का लैंग्वेज है, भारत का लैंग्वेज नहीं है। तो तमिलनाडु को अगर वो तमिल ला रहा है, इंग्लिश ला रहा है, तो अब उसको कन्नड़ या तेलुगु कुछ और लैंग्वेज ला सकता है, लेकिन फ्रेंच नहीं, क्योंकि आप आउट ऑफ थ्री दो लैंग्वेज आपके भारत के ही होने चाहिए। अब यहाँ पे मैं एक बताती हूँ कि 2019 में जब National Education Policy का ड्राफ्ट किया गया था, आप उसको जाके पढ़ सकते हो गूगल में क्या क्या है, लेकिन मैं इसको बता देती हूँ ब्रीफ में उसमें क्या था इंपॉर्टेंट पॉइंट, कि इसमें बोला गया जो थ्री लैंग्वेज है उसमें से एक लैंग्वेज जो है वो हिंदी ही होना चाहिए, लेकिन हिंदी को हटा दिया गया था क्योंकि बहुत सारे स्टेट जो राज्य थे उनका बैकलैश आ रहा था, जैसे तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, तो ये प्रॉब्लम कहीं ना कहीं आ रहा था, इसलिए हिंदी को हटा दिया गया। सरकार अब चाहती है कि जो तीन लैंग्वेज उसमें से दो लैंग्वेज भारत के होने चाहिए, बाकी एक लैंग्वेज आप कोई भी रख सकते हो। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए जैसे कि एक और चीज मैं आपको बताती हूँ कि किस किस तरह का अब ये मदर लैंग्वेज जो लागू होगा इसमें क्या क्या तरह का क्वेश्चंस भी होंगे आपके दिमाग में और क्या क्या चैलेंजेस है। तो गवर्नमेंट ने उसके लिए भी कमेटी सेटअप की है। जैसे सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि मैम जिनके जॉब ट्रांसफरेबल है, जो ट्रांसफर करते हैं, तो वो तो हर एक स्टेट में जाएंगे। मान लीजिए कोई बंगाल में है तो बंगाल का लोकल लैंग्वेज बंगाली है, तो अगर किसी का बच्चा बंगाली में प्री प्राइमरी स्कूल किया है और वो फिर चला जाता है तमिलनाडु में या बिहार यूपी में, तो वहां पे तो बंगाली लैंग्वेज नहीं होंगे, वो अपनी लोकल लैंग्वेज पढ़ाएंगे, तो वो कैसे फिर वहां पे पढ़ेगा। तो उसके लिए भी सरकार ने सोचा है और एक कमेटी गठन की है जिसका नाम है Indian Institute of Translation and Interpreted to be. मतलब क्या है कि एक इंस्टीट्यूट है जो सेटअप करेगी, ट्रांसलेट कर देगी। अगर आपका बच्चा बंगाली में यहाँ पे पढ़ा, बंगाल से आपका कहीं ट्रांसफर हो रहा है किसी अदर राज्य में, तो आपके बच्चे का शिक्षा उस लैंग्वेज में हो सके, सरकार या आपको ये इंस्टीट्यूट के द्वारा किया जाएगा। तो इस तरह के प्रॉब्लम नहीं आप फेस कीजिएगा। दूसरा चीज मैं आपको बताती हूँ, देखिए यहाँ पे एक तरह से चैलेंजेस आप बोल सकते हो, क्रिटिसाइज नहीं है, जो चैलेंजेस है कि सरकार ने कहा है कि लोकल लैंग्वेज को यूज किया जाए पब्लिक और प्राइवेट दोनों में। पब्लिक मतलब गवर्नमेंट में, प्राइवेट मतलब जो प्राइवेट स्कूल होते हैं। प्राइवेट स्कूल में मोस्टली ये इंग्लिश में ही पढ़ाया जाता है और ये कहीं ना कहीं एक क्लास को डिवाइड करता है। हमारा मेंटेलिटी में एक डिफरेंस हो जाता है। हम यही सोचते हैं कि जो सरकारी स्कूल होती है वो गरीबों के लिए होती है और जो एक तरह से प्राइवेट स्कूल होती है वो अमीरों के लिए होती है। अगर आपने मूवी नहीं देखा तो जाके मूवी देखिए, English medium Hindi medium movie थी इरफान खान की, पार्ट वन जो स्टार्टिंग आई थी वो वाली देखिएगा। तो उसमें बताया गया कि हर इंसान वो पढ़ाने के लिए, इंसान अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम पढ़ाने के लिए वो क्या क्या नहीं करता है। तो हम लोग खुद इंग्लिश को इतना देते हैं, एक तरह से क्लास डिवाइड होता है, तो जो मिनिस्टर्स होते हैं, जो हाई प्रोफाइल के लोग होते हैं, वो खुद अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम पढ़ाना चाहते हैं। तो क्या ये लोकल में वो पढ़ाएंगे? तो इंग्लिश तो आज भी डोमिनेट करेगा। तो सरकार इस चैलेंजेस से कैसे टैकल करती है ये हमें देखना है कि किस तरह बाकी जो लोकल लैंग्वेज है उसको भी उतना ही इंपॉर्टेंट मिलता है और किस तरह जो ये क्लास है इसको डिवाइडेड ना किया जाए। ये जो हमारा थॉट्स बना दिया गया है कि भाई जो रिच हैं उनके बच्चे तो पढ़ेंगे प्राइवेट में और पब्लिक में तो गरीब के बच्चे पढ़ेंगे, तो ये जो थॉट्स है कहीं ना कहीं बहुत खराब है और एक बहुत ही गलत थॉट्स है।
तो मैं तो यही चाहती हूँ कि जितना भी हो सके हम सबको, अगर हाई प्रोफ़ाइल के बच्चे अगर हिंदी मीडियम में या बोल सकते हो जो लोकल लैंग्वेज पढ़ेंगे या प्राइवेट स्कूल भी लोकल लैंग्वेज को लागू करेगी तो कहीं ना कहीं इक्वालिटी होगा, अनइक्वालिटी या इनइक्वालिटी नहीं होगा। तो देखते हैं सरकार आगे क्या करती है, क्योंकि अगर नीति वो लाई है तो कुछ अच्छा ही करेंगी। तो चलिए आगे चलते हैं, अब कॉलेज का बात कर लेते हैं। जो कॉलेज स्टूडेंट है, जो ट्वेल्थ के बाद कॉलेज में आएँगे, उनके लिए सरकार क्या सोची है। देखिए, कल तक ट्वेल्थ के बाद जब आप कॉलेज में जाते हो तो आपके ट्वेल्थ के मार्क्स पे ही सारा आपको एक, एक कोई भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलता है। अब ऐसा नहीं होगा, अब आपको एक एंट्रेंस एग्जाम देना होगा जिसका नाम है common entrance exam for admission. किसी भी तरह का फील्ड में जाना चाहो, चाहे बीबीए करना चाहो, बीए करना चाहो, बीकॉम करना चाहो, आपको ट्वेल्थ के बाद एक एग्जाम देना पड़ेगा और वो एग्जाम कन्याकुमारी से लेकर जम्मू एंड कश्मीर तक पूरे राज्य में एक्सेप्ट होगा। बस आपको वो एग्जाम देना है, वो एग्जाम के स्कोर के हिसाब से आपको किसी भी कॉलेज में आप जाओ या यूनिवर्सिटी में एक्सेप्ट किया जाएगा। बाकी और किसी तरह के एग्जाम आपको नहीं देने हैं, या आपका ट्वेल्थ में अगर कम भी हो गया तो कोई टेंशन नहीं है, आप ये एग्जाम देके भी उस कॉलेज में भी जा सकते हो जिसमें आप जाना चाहते हो, ठीक है। अब ये देखिए, मैं बार बार कह रही हूँ, ये सरकार ने मैंडेटरी नहीं कहा है, ये सरकार ने कहा है कि ऐसा होगा। अब ये डिपेंड करता है पूरी तरीके से हमारे राज्य सरकार के ऊपर कि कितना वो लोग इसको इंप्लीमेंट करते हैं, क्योंकि ऑन पेज अगर ये आप National Education Policy पढ़ोगे तो इट्स रियली टू गुड, बहुत अच्छा है। अब इंप्लीमेंट कितना होता है, कितने अच्छे से किया जाता है, ये देखेंगे हम लोग आगे। अब यहाँ पे देखिए, हाँ मैं बता देती हूँ, मेडिकल, इंजीनियर या टेक्निकल फील्ड के जो हैं उन लोग के, उन लोग का जो ये है उनके लिए कोई ऐसा एग्जाम, इस एग्जाम को नहीं माना जाएगा कॉमन एंट्रेंस एग्जाम, क्योंकि उनके लिए अलग एग्जाम करवाया जाता है, ठीक है। अब हायर एजुकेशन का बात करते हैं, जैसे यूजी जो ग्रांट यूसीजी करती है, तो हाई इनको हटा के रिप्लेस करके higher education commission of India को लाया जा रहा है, जैसे मेडिकल, लीगल, ये सब के लिए, लीगल के लिए क्लैट का एग्जाम होता है, मेडिकल, तो ये सारे एग्जाम को हटा के एक higher education commission of India होगी जो एक अम्ब्रेला बॉडी होगी। और गवर्नमेंट का यहाँ मानना है कि जितनी भी इंस्टीट्यूट जो बाकी यूनिवर्सिटी से एफिलिएशन होती है उनके एफिलिएशन को हटा के इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी जो है वो मतलब ऑटोनॉमस हो जाए, जिससे वो खुद का डिसीजन ले सके, खुद से पढ़ा सके, उसको किसी का एफिलिएशन होने का जरूरत नहीं है। तो सरकार का ये टारगेट है कि आने वाले 15 ईयर्स से एफिलिएशन को हटाया जा सके, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सरकार रिफॉर्म क्या लाने वाली है हायर एजुकेशन में कि मल्टी डिसिप्लिनरी से यूनिवर्सिटी। देखिए मल्टी डिसिप्लिनरी, जैसे हम लोग चाहते हैं कि हर बच्चा एक मल्टी लैंग्वेज लर्न करे, डाइवर्सिटी हो, तो एक बच्चे के अंदर तभी डाइवर्सिटी होगा जब टीचर्स में होगा, यूनिवर्सिटीज में होगा, कॉलेज में ऐसा करवाया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आईआईटी ज्यादातर जाना जाता था क्योंकि हमें लगता था आईआईटी मतलब हम लोग इंजीनियर का प्रिपरेशन करें इसलिए आईआईटी में जाना, बट आज के टाइम पे आईआईटी दिल्ली और आईआईटी कान खड़गपुर आप देख सकते हो वो ह्यूमैनिटीज का भी प्रिपरेशंस करवाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आईआईटी को सिर्फ इंजीनियरिंग के द्वारा जाना जाए, उसको ह्यूमैनिटीज या काफी अच्छे से आईएम, आईएम का बात करें तो आईएम मैनेजमेंट के लिए जाना जाता है। क्यों? तो यहाँ पे जो ये वाले कि यूनिवर्सिटी में भी मल्टी हो, ताकि अगर कोई ह्यूमैनिटीज पढ़ना हो या मैनेजमेंट पढ़ना हो या इंजीनियरिंग किसी भी फील्ड में जाना हो तो वो यूनिवर्सिटी उसको प्रोवाइड करे। ऐसा नहीं कि ये पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी सिर्फ उसके लिए बनी, ऐसा भेदभाव कहीं नहीं होना चाहिए।
साथ ही साथ फैकल्टी और इंस्टीट्यूशन दोनों को ऑटोनॉमी होना चाहिए, क्योंकि टीचर्स को भी एक तरह से फैकल्टी को आप बोल सकते हो एक ऑटोनॉमस होना चाहिए, क्योंकि जब आप फैकल्टी को आप थोड़ा वो देते हो, ऑटोनॉमी होती है तो उनको पता होता है। नहीं तो ऐसे क्या होता है, यूनिवर्सिटी का एक खुद का सिलेबस होता है और सिलेबस के हिसाब से कभी भी शिक्षा को पढ़ा के हम आगे नहीं बढ़ा सकते बच्चों को, सिर्फ उनको एक डिग्री दिला सकते हैं। लेकिन हम सच में चाहना चाहते हैं कि विकास हो बच्चा का, तो हमें उनको सिलेबस के अधीन मतलब ऐसा पढ़ाना चाहिए कि उनको एक चीज हो, उनके पास सोचने की शक्ति डेवलप्ड हो, ना कि रटने की शक्ति। तो सिलेबस से कहीं ना कहीं हम बच्चों को बांध देते हैं। ऐसा नहीं कि सिलेबस नहीं होना चाहिए, होना चाहिए, बट उसके अबव भी अगर कुछ सीखना चाहो तो आप सीख सको। इस तरह का इस बार का National Education Policy है। और इस बार का टैगलाइन भी है एक, light but tight. Light but tight का मतलब क्या है? सरकार कह रही है हल्का है बट पकड़ के रखेंगे। इसका मतलब क्या है कि बहुत सारे ऐसे चीज है जो सरकार लागू कर रही है, लेकिन सरकार अपने मतलब हाथों में रखेगी कि भाई राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों मिलकर इसको अच्छे से कर पाए। नेक्स्ट आता है आपका 4 ईयर का कोर्स, जिसको कहते हो अंडर ग्रेजुएट। इसमें क्या है कि जैसे मान लो आज के टाइम पे अगर आप किसी भी तरह का कॉलेज छोड़ देते हो, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर आप छोड़ देते हो, तो आप मतलब आपके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं होता। अगर मान लो अभी बहुत सारे बच्चों का सप्ली आ जाता है तो उनका मतलब ग्रेजुएशन वो नहीं कर पाते हैं, वो एक सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट के कारण तो वो नहीं बोल पाते खुद को कि वो ग्रेजुएट हैं। पर अब ऐसा नहीं होगा। आफ्टर क्लास 12 आपको चार तरह का ये 4 इयर्स कोर्स दिया जा रहा है। अंडर ग्रेजुएट क्या है, मान लो फर्स्ट ईयर आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा, सेकेंड ईयर का आपको एडवांस, और थर्ड ईयर में डिग्री, और फोर्थ ईयर में आपको डिग्री विद रिसर्च। अब ये है क्या, मान लीजिए किसी कारण आप फर्स्ट ईयर से ही कर पाए, फर्स्ट ईयर के बाद आप फाइनेंशियल प्रॉब्लम या किसी और प्रॉब्लम के कारण आप नहीं अपने स्टडी को आगे बढ़ा पा रहे हो, तो आप फर्स्ट ईयर में सोच सकते हो, फर्स्ट ईयर में आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। तो आप ऐसा नहीं है कि आपने पढ़ा नहीं है या आपको कोई ऐसा ऐसा कुछ नहीं, आपको सर्टिफिकेट मिला है कि आपने फर्स्ट ईयर कंप्लीट किया है, ठीक है। सेकेंड ईयर तक करते हो तो आपको एडवांस का सर्टिफिकेट मिलता है, अगर थर्ड ईयर तक करते हो तो आपको डिग्री मिलती है, और अगर फोर्थ ईयर आप पूरा कर लेते हो तो आपको डिग्री विद रिसर्च मिलता है। तो आपका जो शिक्षा है वो खराब नहीं होगा। जिस भी ईयर अगर आप छोड़ देते हो तो उस समय का जो आपका पास आउट आप करोगे उसका वैसा आपको डिग्री मिलेगा या सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही साथ एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट एक लॉग है। एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट होता क्या है? मैं हूं ना मूवी आप लोग सब देखे होंगे जिसमें शाहरुख खान जो है आ, काफी दिनों बाद वो अपनी स्टडी को कंप्लीट करने आता है, तो वो पिक्चर्स में था, बट अब रियल में आप ऐसा कर पाओगे। जैसे मान लो कि फर्स्ट ईयर में आपने अपनी पढ़ाई छोड़ दी और आपको पूरा कोर्स कंप्लीट करने के लिए फोर्टी, फोर जीरो, फोर्टी क्रेडिट्स की जरूरत थी और आपके पास सिर्फ 10 क्रेडिट्स है क्योंकि आपने फर्स्ट ईयर ही कंप्लीट किया था। तो अगर आप चाहते हो कि अब आपकी सारी सिचुएशन अच्छी हो गई है, जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया, फिर से अपनी स्टडी को लाना चाहते हो, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे जाके किसी भी कॉलेज, जरूरी नहीं कि जिस कॉलेज में आपने खत्म किया था, आप किसी भी कॉलेज में जाके फिर से एडमिशन लेके अपने सारे कोर्स को कंप्लीट कर सकते हो। तो जो ये मैं हूं ना में दिखाया था कि अपनी स्टडी को पूरा करना चाहिए, वो सच में हो सकता है। अब ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर आपकी एजुकेशन छूट जाती है तो आपको टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। आप किसी 5 इयर्स 10 इयर्स बाद भी जाके आप अपनी एजुकेशन को, शिक्षा को पूरा कर सकते हो। तो जितनी फीमेल्स होती हैं उनके, चाहे उनकी मैरिज हो जाए या समथिंग लाइक that, जब वो प्रेगनेंसी या किसी कारण से वो नहीं अपनी पूरी कर पाती हैं स्टडी को तो अब वो कर सकती हैं, चाहे फाइव इयर्स बैठो अपनी शिक्षा को किए। सरकार का यही नीति है कि लोग पढ़ें, लोगों का पढ़ाई नहीं छूटना चाहिए, लोगों का शिक्षा अच्छे से हो तो सरकार बहुत अच्छा नीति लाई है और मैं हर एक पॉइंट को आपके संग एक्सप्लेन कर रही हूँ। आई होप जब आप ये वीडियो सुन रहे हो तो आपको पता हो रहा है और प्लीज इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि लोगों को पता होना चाहिए कि एक्चुअली सरकार ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति में क्या क्या एक अच्छे अच्छे चीज़ है जो हमारे लिए लाए और थर्टी फोर ईयर्स बाद आया तो जरूर कुछ बात होगी, ठीक है। तो यहाँ तक मैंने आपके संग डिस्कस कर दिया है, सब चीज बता दिया। अब एक आते हैं हम लोग एमफिल में। बहुत सारे लोग होते हैं जो मास्टर के बाद पीएचडी के पहले एमफिल करते हैं। तो मास्टर और पीएचडी के पहले आपका क्या आता है, एमफिल आता है। अब एमफिल लोग इसलिए करते हैं क्योंकि उनको पीएचडी में उतना रिसर्च करने में टाइम लगता है, तो वो सोचते हैं एमफिल कर लिया जाए। मतलब ये, लेकिन एमफिल को सरकार हटा रही है क्योंकि एमफिल में एडमिशन लेने के बाद भी बहुत सारे लोग पीएचडी ही करते हैं, तो फिर क्या फायदा एमफिल का। और देखिए अगर बहुत सारे लोग ये आने वाले असेसमेंट ईयर में ये लागू कर दिया जाएगा, तो अब अगर अभी कोई सोच रहा है कि हम एमफिल करेंगे मास्टर, तो प्लीज आप एमफिल का आइडिया हटा के पीएचडी पे फोकस कीजिए, पीएचडी को करने का सोचिए। अब यहाँ पे है कि फॉरेन जो कॉलेज है उनको भी परमिशन दिया गया कि वो भी यहाँ पे अब कैंपस खोले। तो बहुत सारा ये चैलेंजेस सरकार के ऊपर सब लोग कह रहे हैं कि नहीं फॉरेन फॉरेन को क्यों इन्वॉल्व किया जा रहा है एजुकेशन में। तो एक चीज देखिए कि फॉरेन का इन्वॉल्वमेंट से क्या होगा कि अभी तक जो हमारा हायर एजुकेशन ग्रांट बेस्ड था अब वो लोन बेस्ड हो जाएगा। ग्रांट बेस्ड का मतलब क्या होता है कि कल तक केंद्र सरकार लोन देती थी, पैसा देती थी इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए कॉलेज को, लेकिन अब लोन बेस्ड हो जाएगा कि स्टूडेंट पढ़ेंगे तो स्टूडेंट लोन लेंगे, लोन लेने से सर्कुलर फ्लो ऑफ मनी होता है नेशनल इनकम में, आप लोग पढ़े होगे, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग लोन लेंगे तो उससे लोग स्टूडेंट की फीस से जो कैंपस होगा, जो इंफ्रास्ट्रक्चर होगा कॉलेज का, उसको सरकार मतलब उसको वो लोग खुद डेवलप कर पाएंगे। तो कहीं ना कहीं अच्छा है ग्रांट बेस्ड है, लोन बेस्ड, क्योंकि देखिए गवर्नमेंट के ऊपर ऐसे ही बहुत खर्च होते हैं, बहुत ज़्यादा वो खर्च करती है। तो अगर ये ग्रांट बेस्ड से लोन बेस्ड होता है तो ये कहीं ना कहीं हमारे लिए भी बेनिफिट है और सरकार के लिए भी है, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि टेक्नोलॉजी इन एजुकेशन, सरकार टेक्नोलॉजी का भरपूर यूज करने वाली है, अब कर भी रहे हैं क्योंकि अभी ऑनलाइन क्लासेस जिस हिसाब से चल रहा है, हम सब ऑनलाइन बैठे हैं। देखिए शिक्षा नहीं रुका है। अगर कोई बच्चा आज के टाइम पे कहता है कि मेरी तो पढ़ाई रुक गई है, हम पढ़ नहीं रहे, तो ये इस बच्चे की गलती है, क्योंकि अभी आप चाहे स्कूल में देखो, कॉलेज में देखो, हर जगह ऑनलाइन क्लासेस आपको दिया जा रहा है। क्यों दिया जा रहा है आपको क्लासेस? ताकि आप अच्छे से पढ़ो, अच्छे से कर पाओ। तो आपको ये एजुकेशन दिया जा रहा है, आप उसको अच्छे से कीजिए, ठीक है। चलिए और हम पॉइंट आपके संग डिस्कस करते हैं टेट का। टेट में क्या होता है कि जैसे टेट आप देते हो तो आप किसी भी जा सकते हो किसी भी टीचिंग फील्ड में। तो अब क्या होगा कि आपको अगर टीचिंग फील्ड में किसी भी स्टूडेंट को जाना है तो उसे जरूरी नहीं है कि उसे ट्वेल्थ के बाद कोई करना पड़े, आप ट्वेल्थ के बाद सीधा फोर ईयर का इंटीग्रेटेड बीएड कर सकते हो और बीएड करने के बाद आप डायरेक्टली जा सकते हो, दे सकते हो, आराम से टीचिंग में जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और 2030 तक सरकार चाहेगी कि फोर ईयर इंटीग्रेटेड को लागू किया जाए, मतलब हर कोई के पास ऐसी डिग्री हो। तो अगर आप टीचिंग फील्ड में जाना चाहते हो तो मैं आपको कहूँगी कि टाइम वेस्ट ना करते हुए अगर आपका क्लास ट्वेल्व खत्म हो जाएगा, ये जैसे लागू होता है तो आप फोर ईयर का इंटीग्रेटेड बीएड प्रोग्राम को ले लीजिए। ये तो था कि सरकार ने एजुकेशन पॉलिसी में क्या लाई। अब सबसे मेन मुद्दा होता है कि इतने दिन तक कहां थे हम, कहां था हमारा सोच, क्यों नहीं लाया गया। तो मैं आपको अब इसमें थोड़ा सा पॉलिटिक्स के भी कन्वर्सेशंस लेके आती हूँ कि है क्या एक्चुअल में। देखिए, इस बार सरकार ने कहा है कि जीडीपी का 6% वो एक्सपेंडिचर करेगी। तो पहले तो ये देख लीजिए कि National Education Policy 1968 में पहली बार आया था, तीन बार लाया गया। 1968 में आया था जब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी, 1986 में आया था जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे, और 1992 में 96, 1986 को ही मॉडिफाई किया गया था, लेकिन उसका स्ट्रक्चर 1986 पे ही था। और थर्ड जो नीति आई है वो 2020 में आई है, जबकि हमारे प्रधानमंत्री जो है वो नरेंद्र मोदी जी हैं। तो यहाँ पे देखिए एक चीज ध्यान रखिए कि 1968 में कोठारी कमीशन के टाइम पे, ठीक है, कोठारी कमीशन के टाइम पे कहा गया था कि अगर भारत 6% अपने जीडीपी का नहीं लगाएगा एजुकेशन सेक्शन में, शिक्षा के क्षेत्र में, तो भारत कभी भी डेवलप नहीं हो पाएगा। और ये दुर्भाग्य है या मुझे अफसोस के संग कहना पड़ रहा है कि आजादी के बाद से कभी भी हमने अपने जीडीपी का 6% कुछ लगाया ही नहीं अपने शिक्षा के क्षेत्र में, कभी सोचा ही नहीं इस बारे को, इस फील्ड को, इस क्षेत्र को शायद भूल से हमसे इग्नोरेंस हो गया, जिसका जो कि सही नहीं था, जिसको हमने सुधारा है इस National Education Policy के द्वारा। ठीक है, जैसे आप बहुत सारी कंट्री का लोगे तो 7.5% भूटान और जिम्बाब्वे, स्वीडन करते हैं, 7% कोस्टारिका एंड फिनलैंड का है, एट फाइव पॉइंट फाइव परसेंट यूके का है, 5% यूएसए का है। अगर आप देखोगे तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा बोला गया है कि फिनलैंड वर्ल्ड का बेस्ट, बेस्ट मतलब बेस्ट एकदम शिक्षा प्रोवाइड करता है, ऐसी कंट्री है। तो क्यों है? क्योंकि वो 7% उसका जीडीपी निवेश करता है, वो एक्सपेंडिचर में लाता है। मैं बोलती हूँ कि National Education Policy जो ड्राफ्ट किया गया था 2019 का, अगर आप उसको जाके देखोगे तो आपको पता चलेगा कि उस समय 2.7% हम जीडीपी का एक्सपेंड करते थे, 2.7% जस्ट। ठीक है, अगर मैं टोटल एक्सपेंडिचर लेके चलूं तो सेंट्रल और मतलब जो केंद्र और जो हमारी राज्य सरकार है उनका सिर्फ 10% एक्सपेंडिचर होता था। अरे 10% और 2.7% हम एजुकेशन को, शिक्षा को कैसे डेवलप कर सकते हैं? और ये सरकार ने, भारत सरकार ने खुद ये सारी कंट्री का भी डाटा दिया है। तो हमसे जो गलती हुई है उस गलती को हमने सुधारा है और अब ने हमने कहा है कि अब हम जीडीपी में 6% को जीडीपी का सिक्स परसेंट छह परसेंट हम एक्सपेंडिचर करेंगे अपने शिक्षा के में। तो ये जो कुछ, ये जो एजुकेशन पॉलिसी है, ये मैंने आपके संग डिस्कस किया जीडीपी का कितना पैसा जा रहा है और National Education Policy के द्वारा आपको स्कूल में, क्लासरूम में, प्री प्राइमरी स्कूल में, कॉलेज में क्या क्या बेनिफिट मिल रहा है इवन आपके शिक्षा को लेके। और एक और चीज यहाँ पे मैं बोलना चाहूंगी कि अब जो टेट में जो इंटरव्यू होता था, ऑब्वियसली यहाँ पे इंटरव्यू ना बोल के सरकार बोल रही कि डेमोन्स्ट्रेशन क्लास होगा। डेमोन्स्ट्रेशन मतलब कि ऑनलाइन क्लास जो लेंगे, ऑनलाइन में टीचर्स का ये दिखा जाएगा कि टीचर कितना पैशन से और कितना मोटिवेटेड है, क्योंकि टीचर अगर पैशनेट नहीं है और टीचर आर नॉट मोटिवेटेड तो स्टूडेंट को हम मोटिवेट कभी कर ही नहीं पाएंगे। तो कहीं ना कहीं ये जो पॉलिसी है वो स्टूडेंट के संग संग टीचर्स में, हम सब टीचर्स में भी डेवलपमेंट लाएंगे, क्योंकि डेवलपमेंट और अपडेटेड बहुत जरूरी है। पढ़ाई को मतलब एक नया रास्ता बोल सकते हैं, नया मोड़ लाया गया, एक नई तरीका है जिससे सीखना है, टीचर्स को भी सीखना है और स्टूडेंट को भी सीखना है और हम लोग को मिलकर एक अच्छे राष्ट्र का विकास करना है। तो चलिए, आपको इसमें अगर कोई डाउट हो इसमें तो प्लीज आप कमेंट सेक्शन में पूछेगा। और uh, मैं आप सबको बोलना चाहती हूँ, ये सिंपल पेपर का फर्स्ट वीडियो है जिसमें आप देख भी पा रहे हो और आवाज को सुन भी पा रहे हो। I hope अगर आप सबकी ब्लेसिंग रही तो जल्दी से जल्दी हम लाइव सेशंस भी आपके लिए लाएंगे जिसमें लाइव हम लोग एक दूसरे से बात कर पाएंगे, आप क्वेश्चंस पूछ पाओगे, बहुत सारे चीज आपके संग डिस्कस होंगे। तो अगर आपको हमारा सेशन अच्छा लगता है तो इसको शेयर करो, लाइक करो। जय हिंद।